नमस्कार, आप देख रहे हैं Akhand Bharattv. मैं हूं आपके साथ ज्योति सरकार। तो चलिए देखते हैं आज की कुछ ताजी खबरें।
गुरुग्राम विद्यालय द्वारा श्री वाल्मीकि जयंती पर सनातन संस्कृति का आधार, सामाजिक समरसता, वर्तमान चुनौतियाँ और हमारी भूमिका।
समाज में जो कुरीतियां हैं, इसमें से ऐसी कोई कुरीति नहीं है जो लाइलाज है। स्वाभाविक सी बात है, जब इसकी जड़ थी ही नहीं, ये बाद में आई है, तो जब अगर बाद में आई तो उसका इलाज हो सकता है। लेकिन हुआ इसका उल्टा। जैसे संविधान कहता है जातिवाद खत्म करो, हमारी सरकारों ने जातियों के नाम पे खूब योजनाएं बनाई। संविधान कहता है भाषावाद खत्म करो, भाषा के आधार पर खूब योजनाएं बनी। संविधान कहता है क्षेत्रवाद खत्म करो, क्षेत्र के आधार पर खूब योजनाएं बनी। संविधान कहता है पंथवाद, रिलीजन का जो डिफरेंस खत्म करो, सरकारों ने माइनॉरिटी कमीशन बना दिया, माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्ट्री बना दिया, हजारों करोड़ का बजट एलोकेट कर दिया। संविधान के प्रियम्बल में लिखा है फ्रेटर्निटी, यूनिटी, नेशनल इंटीग्रेशन, लेकिन एक समरसता आयोग नहीं बनाया गया। आज तक किसी भी सरकार ने एक समरसता आयोग, फ्रेटर्निटी कमीशन, यूनिटी कमीशन या कमीशन ऑफ नेशनल इंटीग्रेशन नहीं बनाया, जबकि संविधान यही कहता है। आज भी हमें आज भी हमें बाबर, हुमायूं, तुगलक, गोरी, गजनी पढ़ाया जा रहा है। उसका हमारे जीवन में कोई उपयोग है क्या? जोर से बोलिए जरा। देखिए, क्या हमारे यहां महापुरुषों की कमी है? क्या हमारे यहां राजाओं की कमी है? बाकी तो छोड़ो, आपके हरियाणा में ही एक से एक महर्षि, एक से एक बड़े संत, एक से एक बड़े स्वतंत्रता सेनानी, एक से एक बड़े राजा, नाहर सिंह जैसे राजा, उनको पढ़ाने की बजाय तुगलक, गोरी, गजनी पढ़ाया जा रहा है। भगवान कृष्ण ने पांच गांव मांगे, इंद्रप्रस्थ, पानप्रस्थ, सोनप्रस्थ, तिलप्रस्थ, व्याघ्रप्रस्थ। तिलप्रस्थ आज भी फरीदाबाद कहलाता है, सोनप्रस्थ आज भी सोनीपत कहलाता है, पानप्रस्थ आज भी पानीपत कहलाता है, इंद्रप्रस्थ आज भी दिल्ली कहलाता है, व्याघ्रप्रस्थ आज भी बागपत कहलाता है। अब समस्या यह है कि हम अपनी संस्कृति से दूर इसलिए जा रहे हैं क्योंकि हम महाभारत में तो पढ़ रहे हैं पांच गांव मांगे, लेकिन जब ज़मीन पर ढूंढ रहे हो पाँचों गाँव नज़र ही नहीं आ रहे। इसीलिए मिशनरी स्कूलों में, कॉन्वेंट स्कूलों में और मदरसा के स्कूलों में यह सिखाया जाता है कि महाभारत एक काल्पनिक घटना है और हमारे बच्चे उसको मान लेते हैं। मान इसलिए लेते हैं कि जिन जिन स्थानों की बात होती है वो तो एग्जिस्ट ही नहीं करते। चौदह साल के वनवास के बाद एक साल अज्ञातवास हुआ। उस अज्ञातवास में पांडवों ने विराट में शरण लिया। वहाँ एक होशियार खान नाम का लुटेरा गया, उसने होशियारपुर की तख्ती नेम प्लेट हटाई, अपनी नेम प्लेट लगा दिया, उसको होशियारपुर बना दिया। आज भी चल रहा है। फरीद खान नाम का लुटेरा आया, तिलप्रस की पट्टी हटाया, वहाँ अपनी नेम प्लेट लगाया, फरीदाबाद बना दिया, चल ही रहा है। अगर हम वास्तव में सामाजिक समरसता को मज़बूत कर, करना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें जो कुरीतियाँ आई हैं 400 साल 500 साल में, इसको खत्म करने के लिए अपने वेद पुराण को घर घर पहुंचाना पड़ेगा। और समाज अगर इसको पहुंचाएगा तो 500 साल लगेगा, सरकार पहुंचाएगी तो 5 साल लगेगा। यह डिफरेंस है। समाज और सरकार के स्पीड में जहाज़ और बस की, बस का डिफरेंस होता है। जो काम समाज 100 साल में करता है, सरकार वो काम पांच, पांच साल में कर सकती है। उदाहरण के लिए यह संस्कार विधि स्वामी दयानंद ने लिखा इसको, ज़बरदस्त किताब। मैं तो कहता हूँ अगर इसको जन जन तक पहुँचा दिया जाए, इसको प्राइमरी के सिलेबस में डाल दिया जाए, और क्योंकि किसी भी चीज को जागरूक करने के लिए जो सबसे बढ़िया मीडियम तरीका है वो है आपका प्राइमरी और जूनियर का सिलेबस। जापानी यही करते हैं, जितनी अच्छाइयाँ हैं उसको प्राइमरी के सिलेबस में डाल देते हैं, जितनी कुरीतियाँ उसको प्राइमरी के सिलेबस में डाल देते हैं। भूकंप आने से क्या-क्या नुकसान होगा वो भी प्राइमरी के सिलेबस में, भूकंप आने के बाद क्या-क्या करना वो भी प्राइमरी के सिलेबस में। अगर हम इस सोलह संस्कार जो महर्षि वेदव्यास ने दिया था, जिसको हम भूल गए हैं, सामान्यतया भूल भूल चुके हैं पूरी तरीके से, मैं टेस्ट नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन अगर इस हॉल में पूछूँ कि सोलह संस्कारों का नाम तो शायद किसी को नहीं पता होगा, जबकि सारे लोग बुद्धिजीवी बैठे हुए। इस सोलह संस्कार को घर घर पहुंचाना यह समाज का काम नहीं है, पवन जिंदल जी का काम नहीं है, मेरा काम नहीं है, आपका काम नहीं है। यह किसका काम है? सरकार का। क्यों? क्योंकि सरकार ने शपथ लिया, सांसद विधायक मंत्रियों ने शपथ लिया, हम भारत की संस्कृति को मजबूत करेंगे। और भारत की संस्कृति को मजबूत करने का सबसे अच्छा तरीका है भारत के सांस्कृतिक ग्रंथों को घर घर पहुंचाना।
आज के हजारों साल पहले हमें एक ग्रंथ मिला। आप जरा सोचिए कितना महान कार्य उन्होंने किया। अगर महर्षि वाल्मीकि ने नहीं लिखा होता तो हमें नहीं पता होता कि लक्ष्मण जी जैसा सेवक भाई मिलना मुश्किल है, भरत जैसा आज्ञाकारी भाई मिलना मुश्किल है। पूरी राम कथा हम इसलिए जानते हैं क्योंकि वाल्मीकि जी ने हमें ग्रंथ दिया। अब जब वाल्मीकि जी ने ग्रंथ दिया और वो ग्रंथ अपने आप में सामाजिक समरसता का सबसे अनूठा उदाहरण है। वास्तव में अगर रामायण समझ में आ जाए तो छुआछूत भेदभाव अपने आप ही खत्म हो जाए। राम के चरित्र को जिस तरीके से उन्होंने बालकांड से लेकर उत्तरकांड तक दर्शाया है, उसमें हमारी आधी कुरीतियां केवल रामायण को पढ़ने समझने से खत्म हो जाएंगी। लेकिन रामायण को पढ़ने पढ़ाने की जिम्मेदारी समाज पे दे दिया। क्यों भाई? सरकार का फिर क्या काम है? सारे यूरोप में बाइबल मैंडेटरी है पढ़ाना, पूरे खाड़ी देशों में कुरान को पढ़ना पढ़ाना मैंडेटरी है, तो भारत में रामायण को पढ़ाना मैंडेटरी क्यों नहीं करना चाहिए? और दोनों में हमें कम, दोनों में जबकि कंपेयर नहीं किया जा सकता। बाइबल सर्व कल्याण की बात नहीं करती, कुरान सर्व कल्याण की बात नहीं करती, बाइबल सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय की बात नहीं करती, ना कुरान करती है। बाइबल में यह बताया गया भाई ठीक है, जो जो क्रिश्चियन है उनके लिए ये अच्छा है, ये ये। कुरान में कहा गया जो जो इस्लाम अडॉप्ट कर लेगा उसके लिए ये व्यवस्था है। रामायण में तो कहीं कहा ही नहीं गया कि भाई केवल हिंदुओं के लिए लाभकर होगा, बाकियों के लिए नहीं होगा। इसलिए एक इतना पवित्र ग्रंथ जिसको जन जन पहुंचाने से जातिवाद खत्म हो सकता है, भाषावाद खत्म हो सकता है, क्षेत्रवाद खत्म हो सकता है, कट्टरवाद खत्म हो सकता है, अलगाववाद खत्म हो सकता है, उस पवित्र ग्रंथ को जन जन पहुंचाने के लिए सिलेबस में शामिल ही नहीं किया गया। रामचरितमानस में महर्षि वाल्मीकि के जो राम, रामायण है, सात खंड है। अगर हमने फर्स्ट से शुरू किया होता, फर्स्ट में बालकांड, सातवीं पास करते करते बच्चे को पूरा रामायण पता होता। आपके इसी भूमि पर एक और पवित्र ग्रंथ की रचना हुई, भगवत गीता। अठारह अध्याय हैं, तीन तीन अध्याय अगर पढ़ाएं, छठवीं पास करते करते बच्चे को पूरी भगवत गीता पता हो जाएगी।
रामायण पढ़ाएँ, एक एक खंड पढ़ाएँ, सातवीं पास करते करते पूरा रामायण ज्ञान, सातवीं पास करते करते पूरा। अब कुछ लोगों को यह होगा कि नहीं नहीं, ये भारत में कैसे हो सकता है, भारत में सेकुलर है, ऐसा सवाल कुछ आ सकता है। पहली बात तो सेकुलर का मतलब धर्मनिरपेक्ष नहीं होता। धर्मनिरपेक्ष तो कोई देश हो ही नहीं सकता और भारत तो बिल्कुल नहीं हो सकता। अगर भारत धर्मनिरपेक्ष है तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की कुर्सियों पे क्यों लिखा रहता है यतो धर्मस्ततो जय? हमारे मित्र बैठे हुए हैं यहाँ पे, लिखा रहता है नहीं लिखा रहता? हाथ उठा के बताइए, लिखा रहता है? अगर भारत धर्मनिरपेक्ष है तो हाई कोर्ट के जजों की कुर्सियों पे ये तो सत्यम शिवम सुंदरम क्यों लिखा रहता है? अरे भैया, भारत धर्मनिरपेक्ष नहीं है, भारत पंथ निरपेक्ष है। एक्चुअल में धर्म को घर घर पहुंचाना यह काम केवल समाज का नहीं है, केवल संघ का, का नहीं है, विश्व हिंदू परिषद का नहीं है, बजरंग दल का नहीं है, यह सबसे प्रमुख कार्य सरकार का है। संघ बजरंग दल उसको पहुँचा रहा है, विश्व हिंदू परिषद पहुँचा रहा है, उसके लिए तो उनको धन्यवाद देना चाहिए कि भैया सरकार वाला काम आप कर रहे हो। एक्चुअल में यह काम सरकार का है। भारतीय ज्ञान विज्ञान को, भारतीय संस्कृति को, भारतीय परंपरा को आगे बढ़ाना सामाजिक संगठनों का कार्य नहीं है। वो करते हैं, ये अच्छी बात है, लेकिन प्रमुख रूप से यह कार्य उन लोगों का है जो हाई संविधान की शपथ लेते हैं और संविधान की शपथ सांसद, विधायक, मंत्री, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, हाई कोर्ट के जज, सुप्रीम कोर्ट के जज। इसलिए रामायण घर घर पहुँचे, भगवत गीता घर घर पहुँचे, रामचरितमानस घर घर पहुँचे, यह कार्य सरकार का है और यही तरीका है सामाजिक समरसता लाने का। हम जिन ऋषियों की पूजा करते हैं, अभी समय नहीं है, बहुत कम है, आप कभी उन ऋषियों के बारे में देखना उनके माता-पिता कौन है। आधे ऋषि ऐसे हैं जिनके पिता अलग वर्ण के हैं, माता अलग वर्ण की हैं, जाति तो थी ही नहीं पहले, आधे। अरे हमारे देश में अगर छुआछूत होता, ऊंच नीच का भेदभाव होता, तो शांतनु कौन थे और विवाह किससे किया? नाविक की बेटी से किया। अगर ऊंच नीच का भेदभाव होता, और वैसे भी आप देखो अर्जुन ने इतने विवाह किए, क्या अपनी कास्ट छतरी देख देख के किया था क्या? नहीं।
माता सीता का स्वयंवर हो रहा था तो क्या केवल क्षत्रियों को निमंत्रण गया था? अरे सारे जो राजा है वो आएगा। अगर केवल क्षत्रिय ही राजा होते थे तो कर्ण राजा कैसे बन गया? अगर क्षत्रिय ही सेना में जाते थे तो एकलव्य के पिता जरासंध के मुख्य सेनापति कैसे बन गए? तो एक बड़ी अलग कहानी, एक और झूठ परोसा जाता है कि द्रोणाचार्य ने एकलव्य का अंगूठा इसलिए काट लिया क्योंकि वो दलित था। मतलब अलग ही अलग ही झूठ है वो तो। इसलिए मैं कह रहा हूं, पहले कर्म आधारित व्यवस्था थी, जो आदमी जो कार्य करता था वो कहलाता था। ब्राह्मण का लड़का क्षत्रिय बन गया, क्षत्रिय का बन लड़का ब्राह्मण बन गया, ब्राह्मण का लड़का वैश्य कहलाया, वैश्य का लड़का ब्राह्मण कहलाया। ऐसे एक नहीं अनगिनत उदाहरण है। लेकिन हमें चूंकि वेद नहीं पता, हमें अपने पुराने ग्रंथों के बारे में पढ़ाया नहीं गया, सरकारों ने पढ़ाया नहीं, इसलिए हमें शायद उस जानकारी का अभाव है। और पॉलिटिकल पार्टियों को मजा भी आता है, जितना आपस में टूटे रहे फूटे रहे उतना अच्छा है।
ऐसे ही तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। धन्यवाद।